हरियाणा के करनाल में नेशनल हाईवे करनाल के सेक्टर पाँच में सोमवार को ट्रक की टक्कर से बाइक सवार चाचा भतीजी की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि दो की हालत गंभीर बताई जा रही है। बैंक में काम करने वाले गढ़ी खजूर निवासी रवि अपने पत्नी का जन्मदिन मनाकर दो भतीजियों को साथ पत्नी को लेकर करनाल से वापस गांव जा रहा था। सेक्टर पाँच के पास ट्रक की चपेट में आ गया। रवि की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की जानकारी पाकर पुलिस मौके पर पहुंची और शव कब्जे में ले लिया है। घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में पहुंचाया है, जहां पर इलाज के दौरान एक भतीजी अनामिका ने भी दम तोड़ दिया। हादसे को अंजाम देने के बाद ट्रक चालक ट्रक को छोड़कर मौके से फरार हो गया। मामले की जानकारी के बाद परिजन अस्पताल में पहुंचे हैं। पत्नी का जन्मदिन मनाकर गांव लौट रहा था रवि। परिजनों ने बताया कि गांव गढ़ी खजूर निवासी रवि बैंक में काम करता है। आज पत्नी शिल्की का जन्मदिन था। जन्मदिन मनाने के लिए दो भतीजियों और पत्नी को लेकर करनाल आया था। जन्मदिन मनाने के बाद जब वापस जा रहा था तो सेक्टर पाँच के पास ट्रक की चपेट में आ गया। उन्हें प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि एक बाइक पर चार लोग सवार रहे। ट्रक की चपेट में आने से बाइक सवार सड़क पर गिर गए। रवि की मौके पर मौत हो गई। तीनों को इलाज के लिए अस्पताल में भेजा, जहां पर भतीजी अनामिका ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। भतीजी स्नेहा व पत्नी शिल्की का अस्पताल में इलाज चल रहा है। दोनों की हालत गंभीर है।